अब देखो बच्चों, फिफ्थ क्वेश्चन में क्या है तुम्हारे पास, p square plus six p plus eight. हाँ, यहाँ पे देखो पी स्क्वायर का कोफिशिएंट क्या है, इसके साथ नंबर क्या है, वन है। हाँ, तो अगर मैं वन इंटू एट करती हूँ तो क्या मिलता है मुझे, एट मिलता है। ठीक है, अब मैं क्या करूँगी, कोई दो ऐसे नंबर्स लो जिसको हम ऐड करें तो सिक्स आए, मल्टीप्लाई करें तो एट आए। ये हिट एंड ट्रायल से होगा, तुम्हें बार बार देखना पड़ेगा। अब देखो टू फोर ज़ा एट होता है, हुँ? अगर मैं टू प्लस फोर करती हूँ तो देखो सिक्स आता है, है कि नहीं? तो हमें एक ही झटके में चलो ये तो मिल गया, लेकिन ऐसा भी हो सकता है तुम्हें सेकेंड ट्राई थर्ड ट्राई के बाद भी मिले। ठीक है, तो मैंने सिक्स पी को four p plus two p लिख दिया, ठीक है, प्लस एट। ठीक, क्लियर। इन दोनों में पी कॉमन ले लो तो अंदर क्या बचा, पी प्लस टू। ठीक, अब इन दोनों को करो, इन दोनों में देखो फोर कॉमन ले लो तो यहाँ क्या बचा, पी बचा, यहाँ पे क्या बचा, टू फोर ज़ा एट। तो देखो p plus two p plus two दोनों तरफ है, तो p plus two को कॉमन ले लो, यहाँ क्या बच गया, p plus four, ये तुम्हारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्लियर। अब देखो यहाँ पर है q square minus ten q plus twenty one. Q square का कोफिशिएंट क्या है, इसके साथ क्या नंबर है, वन है, तो वन इंटू ट्वेंटी वन होता है ट्वेंटी वन। दो नंबर्स ऐसे लो जिन्हें मल्टीप्लाई करूँ तो ट्वेंटी वन आए, लेकिन अगर ऐड करें तो तुम्हारे पास माइनस टेन आए। ठीक, तो देखो सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, ठीक, लेकिन साइन है नेगेटिव, है ना, तो अगर हम माइनस सेवन और माइनस थ्री करते हैं तो देखो माइनस का टेन आएगा, है कि नहीं? हाँ, लेकिन अगर मैं minus seven into minus three करती हूँ तो माइनस माइनस प्लस और ट्वेंटी वन, तो ये सही है एग्जैक्टली। ठीक, तो यहाँ तो हम माइनस थ्री और माइनस सेवन कर लेंगे। ठीक है, क्लियर है। Q square minus seven q minus three q, मैंने माइनस टेन को ऐसे स्प्लिट कर दिया। ठीक, प्लस का ट्वेंटी वन, इन दोनों को सॉल्व, वो कॉमन लो इन दोनों में से तो क्यू आ जाएगा, अंदर क्या बचेगा, क्यू माइनस सेवन। इन दोनों को करते हैं अब हम, हाँ, तो मैं देखो थ्री इधर भी और थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, थ्री इधर भी है, है ना, तो मैं माइनस थ्री कॉमन ले लेती हूँ, यहाँ क्या बच जाएगा, क्यू। अब देखो प्लस है तो माइनस माइनस प्लस बनेगा, तो मैंने माइनस का साइन लगा दिया और सेवन लगा दिया, इसलिए कि मुझे क्यू माइनस सेवन इधर चाहिए इधर भी चाहिए, इसीलिए मैंने बाहर माइनस का थ्री लिया है। ठीक, क्यू माइनस सेवन मिल गया, इन दोनों में से क्यू माइनस थ्री मिल गया। ठीक है, क्लियर है।
आप देखो थर्ड में p square plus six p minus sixteen. हाँ, पी स्क्वायर का कोफिशिएंट है वन, वन इंटू सिक्सटीन हो गया, वो सॉरी माइनस सिक्सटीन हो गया, माइनस सिक्सटीन, ठीक। अब मुझे इसे ऐसे स्प्लिट करना है दो नंबर्स को जिनको मल्टीप्लाई करती हूँ तो माइनस का सिक्सटीन आए, ऐड करती हूँ सब्ट्रैक्ट करती हूँ तो सिक्स आए। देखो फोर फोर ज़ार सिक्सटीन है ना, ठीक है, एक माइनस का ले लो एक प्लस का ले लो, तो देखो माइनस सिक्सटीन तो बन रहा है, लेकिन अगर मैं दोनों को ऐड करती हूँ तो ज़ीरो आएगा, तो ये तो गलत हो गया, ठीक। दूसरा ट्राई करते हैं, एट टू ज़ार सिक्सटीन, माइनस का साइन भी चाहिए। अगर हम माइनस का एट लगाते हैं प्लस का टू, तो देखो माइनस एट प्लस टू क्या बनेगा, माइनस का सिक्स, तो ये भी गलत है, है ना, हमें प्लस का सिक्स चाहिए। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पर प्लस का एट लेते हैं, माइनस का सिक्स लेते हैं। अब देखो एट माइनस टू क्या हो जाएगा, प्लस सिक्स, है कि नहीं, और eight into minus two minus sixteen. आगे समझ में? तो दो तीन तुम लोग को ट्राई करने पड़ेंगे, ऐसा ज़रूरी नहीं है एक ही ट्राई में आ जाएगा, ठीक। अब देखो मैंने प्लस सिक्स को कैसे करा, eight p minus two p के फॉर्म में स्प्लिट करा, इसीलिए इसको मिडिल टर्म स्प्लिटिंग कहते हैं। यहाँ क्या था, वन पी स्क्वायर या पी स्क्वायर, ठीक है। चलो माइनस का सिक्सटीन, इन दोनों को एक साथ कर लो, इन दोनों को एक साथ कर लो। यहाँ क्या कॉमन ले लोगे, पी अंदर क्या बचेगा, पी प्लस एट। यहाँ से क्या लिख सकते हैं, माइनस टू, बस और तो कुछ नहीं आएगा। यहाँ क्या बच जाएगा, टू, सॉरी पी, और यहाँ पे क्योंकि माइनस का साइन बाहर है तो मैंने एक प्लस ले लिया, प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, एट टू ज़ार सिक्सटीन, ठीक है। सिक्सटीन को कैसे लिख सकते हैं, टू एट ज़ार सिक्सटीन, इसीलिए टू कॉमन लिया है, ठीक है। अब देखो पी प्लस एट यहाँ भी, पी प्लस एट यहाँ भी कॉमन ले लो, यहाँ क्या बच जाएगा, पी माइनस टू, ठीक है। This will be your factorisation. Here we end exercise 12.2। Video पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you for watching Braino Solutions.